आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं त्री फेस कंप्रेसर की बाइंडिंग चेकिंग के बारे में हम लोग त्री फेस कंप्रेसर की बाइंडिंग हम लोग प्रपर चेक करके देखेंगे और हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे तिये जो कि three face का compressor है जिसकी हम लोग binding चेक करके देखेंगे जो कि ये new compressor है मैं आप लोग को बताऊंगा इस पर चीप पुराना रहेगा या फिर खराब रहेगा तो कैसे आपको चेक करना होगा जो सबसे पहले आपको multimeter को continuity point पर set कर लेना होगा मैं set कर लिया हूँ आपको set कर लेना होगा उसके बाद से आपको जो कि three terminal इसमें दिखाई देगा आपको इसमें तीन इसमें step बनेगा इसमें तीनों को बारी बारी से check करना है आपकी इसी भी एक पर रख लेते हैं हमने एक को रख लिया हमने एक terminal पर इसके बाद से रखते हैं हम लोग दूसरा terminal पर sound भी आप लोग को आता होगा सुन सकते हैं 2.7 आ रहा है इसमें देखते हैं इसमें 2.9 करके आ रहा है sound भी आ रहा है इसमें रखते हैं इसमें 2.9 आ रहा है जो कि देख सकते हैं जो कि ये तीनों टर्मिनल में बराबर ही आना चाहिए एक दो अंकम होता है, मुस्कील नहीं है लेकिन ज़दातर कंप्रेसर में सेम ही आना चाहिए सेम आएगा तो आप समझे लिजिए कि आपका कंप्रेसर अच्छा है इसमें कोई फ्राबलम नहीं है फिर एक टर्मिल पर आखते हैं फिर उसका बोड़ी के साथ में टच करते हैं तो देखिए इसमें कोई साउंड भी नहीं आ रहा है और इसमें कुछी दिखा भी नहीं रहा है इसमें कोई रीडिंग सो नहीं कर रहा है फिर मैं इसके नीचे एक लेता हूँ फिर मैं आप लोग कमें सुनाता हूँ देखिए इसके बोड़ी के साथ में कोई भी साउंड नहीं आ रहा है नहीं इसमें कोई डिस्प्ले में कुछ सो कर रहा है तो ऐसे हम लोग 3-phase compressor की binding ये चेकिंग के बारे में हम लोगों ने बात किया देखिए मैंने इस पर भी मेरे राखा है इस पर भी कुछ नहीं बाता रहा है तो यानि कि हमारे compressor ये अच्छा है फिर से बहुत हो लोग चेक करके हम लोग देख लेते हैं आप लोग देख सकते हैं डिस्प्ले में कुछ भी नजर नहीं आ रहा है इसमें कुछ भी नहीं आ रहा है यानि कि हमारे compressor प्रॉपर सही है तो यही था दोस्तों हमारा आज का एक छोटा सा वीडियो इस वीडियो में आप लोग को समझ में आया होगा अगर आपका binding damage रहेगा तो आपका तीनों टरिमिनल पर आपको बराबर continuity नहीं मिलेगा दुसरा बात कि अगर इसका और ground रहेगा अगर अपका compressor तो आपका body के साथ में sort दिखाएगा या फिर continuity बताएगा ते ही था दोस्तों हमारा आज का एक छोटा से वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें और कमेंट करना ना भूले